खमागणी friends, welcome back to Swad aur Sehat. आज स्वाद और सेहत में मैं बनाने जा रही हूँ मटर मंचूरियन। आपने बहुत बार आलू मंचूरियन ट्राई किया होगा, गोभी मंचूरियन बनाया होगा। एक बार ये मटर मंचूरियन बना करके देखिएगा, ये भी बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए हमारी रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो मटर मंचूरियन बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप मटर। फ्रेश मटर यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर, आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये जो मटर है इनको मैं डाल रही हूँ ग्राइंडर जार के अंदर। और ये जो मटर है इसको हम कोर्सली पीसेंगे, तो बस दरदरा सा इसको हमें पीसना है, बिल्कुल बारीक इसका पेस्ट नहीं बनाना है। तो देखिए इसको इस तरीके से हमें दरदरा पीसना है। मिक्सी के बस एक दो राउंड में ही ये इस तरीके से पिस जाएगा दरदरा। अब मटर को निकाल लेते हैं मिक्सिंग बोल के अंदर और इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें मैदा डाल रही हूँ, तो तीन चम्मच मैदा इसके अंदर ऐड करूँगी मैं। और साथ ही तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे इसके अंदर। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। साथ ही मैंने लिया है थोड़ा सा हरा प्याज, ये भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। हरा धनिया डालेंगे। एक चम्मच मैं इसमें चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, अगर आप चिली फ्लेक्स नहीं डाल रहे हैं तो लाल मिर्च पाउडर डाल लें। थोड़ा सा पिसा हुआ लहसुन डालेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसका हम एक डो जैसा बना लेंगे। तो इसमें हम पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि जो मटर हमने डाला है, हरा प्याज डाला है, हरा धनिया डाला है, उसमें इतना मॉइस्चर है कि ये जो मिक्सचर है हमारा ये थोड़ा गीला हो जाएगा और अच्छी बाइंडिंग हो जाएगी मिक्सचर के अंदर। तो देखिए जैसे जैसे मैं इसको मिक्स कर रही हूँ, मिक्सचर जो है वो गीला होना शुरू हो गया है सब्जियों की वजह से। तो यहाँ देखिए जो भी हमारे मसाले थे वो बिल्कुल अच्छे से बाइंड होने शुरू हो गए हैं। तो अब इसकी हमें छोटी छोटी बॉल्स तैयार कर लेनी है, देखिए इस तरीके से। तो बस इस तरह से सारे मसाले की हमें छोटी छोटी बॉल्स तैयार कर लेनी है। तो बॉल्स मैंने यहाँ पर तैयार कर ली हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने तेल चढ़ाया है पैन के अंदर। तेल को हम अच्छे से पहले गर्म होने देते हैं। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो सारी मटर बॉल्स इसके अंदर डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर इनको हम फ्राई करेंगे ताकि क्रिस्पी फ्राई हो, अच्छे से फ्राई हो जाएं अंदर तक। और अब किसी चम्मच या स्पैचुला की हेल्प से आप इस तरीके से इनको उलटते पलटते हुए अच्छे से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लें। तो यहाँ देखिए इनका कलर गोल्डन हो चुका है, ये क्रिस्पी हो चुके हैं, तो बिल्कुल अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं। अब बस इनको निकाल लेंगे बाहर।
तो मटर के बॉल्स मैंने फ्राई कर लिए हैं, मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ। ये बाहर से एकदम क्रिस्पी हैं, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट हैं। तो आप इनको ऐसे भी चाय के साथ में स्नैक्स के तौर पर इंजॉय कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। अब देखिए उस पैन का मैंने बाकी का तेल निकाल लिया है, सिर्फ दो चम्मच तेल रखा है पैन के अंदर और क्योंकि तेल हमारा ऑलरेडी गर्म है तो तेल के अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन और साथ ही एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च मैंने इसमें डाल दी है। लहसुन और हरी मिर्च को हमें लगभग पंद्रह बीस सेकेंड के लिए थोड़ा सा भून लेना है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के प्याज। प्याज को हम थोड़े बड़े साइज़ में ही काटेंगे। प्याज के साथ मैं इसमें थोड़ी सी पत्ता गोभी डाल रही हूँ। मेरे पास में अभी शिमला मिर्च नहीं है तो मैं इसमें शिमला मिर्च की जगह पत्ता गोभी डाल रही हूँ। अगर आपके पास में शिमला मिर्च है तो आप शिमला मिर्च डाल लें और अगर शिमला मिर्च नहीं है तो मेरी तरह आप भी इसमें थोड़ी सी पत्ता गोभी डाल लें। अब प्याज और पत्ता गोभी को हमें थोड़ी सी देर के लिए पकाना है, बस बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाएंगे, हम इतना ही इसको पकाएंगे कि जो प्याज और पत्ता गोभी का कच्चापन है वो थोड़ा सा दूर हो जाए। तो यहाँ आप देख सकते हैं प्याज पत्ता गोभी थोड़े से पक चुके हैं, इनका कच्चापन दूर हो गया है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ पिसी हुई काली मिर्च, साथ ही इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। ध्यान रखें नमक हमने मटर की बॉल्स के अंदर भी डाला है तो नमक यहाँ पर आप थोड़ा सा ही डालें। अब मैंने लिया है सोया सॉस, ये होममेड सोया सॉस है, मैंने घर पर ही बनाया है। रेसिपी जल्दी ही मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर दूंगी। एक चम्मच सोया सॉस इसके अंदर डालेंगे, साथ ही लगभग दो चम्मच टमाटो केचप इसके अंदर ऐड करेंगे। एक चम्मच इसके अंदर मैं डाल रही हूँ विनेगर और थोड़ा सा इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ग्रीन चिली सॉस, लगभग आधा चम्मच के आसपास में, क्योंकि हमने इसमें काली मिर्च डाली है, चिली फ्लेक्स डाले हैं, हरी मिर्च भी डाली है, तो चिली सॉस थोड़ा सा तीखा होता है तो इसको मैं कम ही डाल रही हूँ। मैं सभी सॉस को मिक्स कर लेंगे प्याज के अंदर। अब देखिए मैंने डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है। कॉर्नफ्लावर के अंदर हम लगभग एक चौथाई कप पानी ऐड करेंगे और इसकी एक स्लरी तैयार करेंगे। और ये जो कॉर्नफ्लावर का घोल हमने तैयार किया है इसको हम धीरे-धीरे ऐड कर देंगे हमारी ग्रेवी के अंदर। तो इसकी वजह से हमारी जो ग्रेवी है उसके अंदर बहुत ही बढ़िया थिकनेस आएगी। तो यहाँ देखिए हमारी ग्रेवी जो है थिक होनी शुरू हो गई है। तो ये काफ़ी थिक हो गई है, तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी, लगभग आधा कप पानी और ऐड कर रही हूँ। और अब इस ग्रेवी में हम एक उबाल आने देते हैं। तो यहाँ देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। तो अब इसके अंदर जो मटर के बॉल्स हमने बना करके तैयार करके रखे हुए हैं वो ऐड कर देंगे।
और मटर बॉल्स को अच्छे से मिक्स कर लेना है ग्रेवी के अंदर। और इसको लगभग एक मिनट के लिए हम और कुक कर लेंगे ताकि जो मटर बॉल्स हैं ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ। और बस अब लास्ट में इस पर हमें स्प्रिंकल कर देना है हरा प्याज। और साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया भी स्प्रिंकल कर देते हैं। और प्याज और हरे धनिया को मिक्स करने के बाद में गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और गर्मा गर्म मटर मंचूरियन को हम निकालेंगे सर्विंग बोल के अंदर। और इसको आप गर्मा गर्म ही सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो आप भी ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और कैसी लगी आपको आज की रेसिपी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपके फीडबैक जो है मेरे साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। लास्ट में मैं इसको गार्निश कर रही हूँ थोड़े से हरे धनिए और हरे प्याज के साथ में। तो ये थी फ्रेंड्स आज की रेसिपी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर देना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पर। तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.